Hello everyone, welcome to GDC classes. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके digestive enzymes के बारे में। digestive enzymes क्या होते हैं? जो भी आप खाते हैं आपके, ठीक है, जो भी फूड मटेरियल में आप क्या लेते हैं, आपका पिज्जा, बर्गर, मोमोज, जितनी अनहेल्दी चीज़ें या हेल्दी चीज़ें जो लेती हैं उनको डाइजेस्ट करने के लिए हमारे बॉडी में क्या होते हैं आपके digestive enzymes. और digestive enzymes का काम क्या होता है? ये आपके डाइजेशन प्रोसेस में हेल्प करते हैं। तो आज हम देखेंगे ट्रिक के हेल्प से कि ये digestive enzymes क्या होते हैं और किस तरीके से डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो चलिए बिल्कुल ट्रिक के हेल्प से हम लोग digestive एंजाइम को याद करेंगे, ठीक है। चलिए, ये है आपका कौन? बुद्धूलाल है। बुद्धूलाल जिसके दोनों हैंड नहीं है, बट हमें उनके हाथों से कोई मतलब नहीं है, उनका हैंड है वो या ना हो, हमको उनसे मतलब नहीं है, क्योंकि हमको इससे क्या मतलब है, उनकी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से मतलब है, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं अभी, digestive enzymes पढ़ रहे हैं। तो देखते हैं digestive एंजाइम सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट होगा आपका। ये जो आपको ट्रैक दिख रहा है, इस ट्रैक को क्या बोला जाता है, जीआईटी ट्रैक्ट बोला जाता है, ठीक है, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट, या इसी ट्रैक को क्या बोला, क्या पढ़ने वाला है आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। और डाइजेस्टिव ट्रैक्ट क्या होता है आपका, ये जो आपको दिख रहा है ये आपका माउथ से लेकर कहाँ जाएगा आपका लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट को क्या बोलते हैं आपका जीआईटी ट्रैक्ट बोला जाता है, ठीक है। जीआईटी ट्रैक्ट कहाँ से स्टार्ट होगा, माउथ से। माउथ के बाद क्या होगा आपका एसोफेगस या इसोफेगस भी बोला जाता है। उसके बाद आपका स्टमक, स्टमक के बाद क्या आएगा आपका स्मॉल इंटेस्टाइन, और फिर आपका लार्ज इंटेस्टाइन हो गया, ठीक है। ये सब किसका पार्ट होते हैं आपका जीआईटी का पार्ट होता है। यही आपका क्या है फूड का। देखिए फूड यहाँ से आप जो भी चीज खाएंगे वो सबसे पहले कहाँ जाएगा, इसोफेगस में, फिर स्टमक में जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में, और स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद आपका कहाँ जाएगा, लार्ज इंटेस्टाइन से होते हुए बॉडी से रिमूव हो जाएगा। तो ये प्रोसेस होता है आपका, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से आपके enzymes हेल्प करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपके माउथ में। तो फर्स्ट आपका डाइजेशन प्रोसेस कहाँ से स्टार्ट होता है, आपके कार्बोहाइड्रेट का स्टार्च का डाइजेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है आपके माउथ से। और कौन सी एंजाइम की हेल्प से होता है, आपके टायलिन एंजाइम को, ठीक है। टायलिन एंजाइम की हेल्प से आपका जो स्टार्च होगा, मतलब स्टार्च क्या है आपका कार्बोहाइड्रेट है, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, आपके माल्टोज में कन्वर्ट हो जाएगा। तभी जब भी आपको इंस्टेंट एनर्जी की जरूरत होगी तो आप क्या लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स लेते हैं, आपका ग्लूकोन डी लेते हैं, क्योंकि आपका कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, इसी माउथ रीजन से स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर कौन सा एंजाइम प्रेजेंट होता है, टायलिन एंजाइम, या इसी को और क्या बोला जाता है आपका सलाइवरी एमाइलेज एंजाइम भी बोलते हैं। तो कैसे याद रखोगे टायलिन एंजाइम को, कि मुंह के नीचे क्या है आपका टाई पहनते हैं, ठीक है, मुंह के नीचे क्या करते हैं अपना टाई पहनते हैं। तो देखिए आपको माउथ और यहीं पर क्या पहनते हैं टाई। तो टायलिन एंजाइम कहाँ प्रेजेंट होगा, आपके माउथ पे प्रेजेंट होगा। फिर यहाँ पर इसोफेगस वाले रीजन पे कोई भी डाइजेशन का प्रोसेस नहीं होता है और न ही यहाँ पर कोई भी एंजाइम मिलता है, ठीक है। उसके बाद सीधे कहाँ आपको एंजाइम मिलेगा, आपका स्टोमक वाले पार्ट पे आपको enzymes नजर आएगा, ठीक है। ये वाला पार्ट में क्या है, कभी भी कोई भी डाइजेशन प्रोसेस नहीं होगा और ना ही यहाँ पर कोई digestive enzymes प्रेजेंट होते हैं। माउथ में टाइलिन एंजाइम या इसी को एमाइलेज एंजाइम भी बोला जाता है, और एक और भी एंजाइम होता है जो कि एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी शो करता है आपके लाइसोजाइम। तो लाइसोजाइम भी आपके प्रेजेंट होते हैं जो कि फूड पार्टिकल्स में जो भी बैक्टीरिया वगैरह होंगे उनको किल करने का काम कौन करता है, आपका लाइसोजाइम। ये प्रेजेंट होता है माउथ में, इंपॉर्टेंट होता है आपका टाइलिन जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। फिर बात करते हैं आपके स्टमक रीजन पे। तो स्टमक रीजन पे आपका कौन कौन से एंजाइम प्रेजेंट होगा, मेनली यहाँ पर आपके पेप्सिन एंजाइम प्रेजेंट होगा, पेप्सिन, और फिर आपका क्या रहेगा, पेप्सिन और, और आपका रेनिन एंजाइम प्रेजेंट होते हैं, पेप्सिन और रेनिन एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। पी आर करके आप याद रख सकते हो। इन दोनों का काम क्या होता है, पेप्सिन, पेप्सिन का काम होता है प्रोटीन का डाइजेशन में हेल्प करता है। पेप्सिन क्या करता है, नेम से इंडिकेट करा है, पी से प्रोटीन और पी से पेप्सिन। तो पेप्सिन एंजाइम क्या करता है, ये आपके प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करता है। और बात करते हैं रेनिन। रेनिन का काम क्या होता है, रेनिन क्या होता है, जो आपके मिल्क में केसिन प्रोटीन होता है इनको डाइजेशन में हेल्प करता है। या सिंपल लैंग्वेज में आप बोल सकते हो कि रेनिन का काम क्या होता है, मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है, रेनिन। मतलब मिल्क के डाइजेशन में किसका इन्वॉल्वमेंट होता है, रेनिन एंजाइम का, और आपके प्रोटीन के डाइजेशन में किसका इन्वॉल्वमेंट होता है, पेप्सिन का, ठीक है। मतलब जब आप कोई भी प्रोटीन शेक ले रहे हो तो उसका डाइजेशन कभी भी माउथ पे नहीं हो पाएगा, क्योंकि माउथ में कोई भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं है। तो कहाँ पर होगा उसका डाइजेशन, आपके स्टमक रीजन पे होगा। और इस पेप्सिन को एक्टिवेट होने के लिए क्या चाहिए, एचसीएल चाहिए। जब तक कि गैस्ट्रिक एचसीएल रिलीज नहीं होगा पेप्सिन एंजाइम एक्टिवेट नहीं होगा। तो इसकी एक्टिविटी के लिए क्या चाहिए, एचसीएल, गैस्ट्रिक एचसीएल चाहिए। ये बात आपको याद रखना है। फिर हम आते हैं आपके पेंक्रियास में। तो पेंक्रियास को कैसे याद रखोगे, यहाँ पर आपको थ्री एंजाइम्स यहाँ से रिलीज होते हैं, इसको याद रखना है आपको, लेट करके आपको याद रखना है। लेट मतलब क्या होता है, लेट का फुल फॉर्म क्या होगा आपका, लेट का आपका हो जाएगा फुल फॉर्म यहाँ पर एल से क्या हो जाएगा आपका लाइपेज, ठीक है। यहाँ लगता हूं मैं, यहाँ लिखता हूं मैं आपका लेट का फुल फॉर्म क्या होगा, लेट का फुल फॉर्म एल से क्या हो जाएगा आपका लाइपेज, ए से आपका एमाइलेज, यहाँ पर भी एक एमाइलेज होता है जो कि स्टार्च का डाइजेशन करता है, ठीक है। और फिर टी से आ जाएगा आपका ट्रिप्सिन, टी से आपका ट्रिप्सिन एंजाइम। लाइपेज नेम से इंडिकेट कर रहा है ये किसका डाइजेशन में हेल्प करेगा आपका, लिपिड के डाइजेशन में हेल्प करेगा। एमाइलेज आपका स्टार्च के डाइजेशन में हेल्प करेगा, और ट्रिप्सिन आपका किसके डाइजेशन में हेल्प करेगा, तो यहाँ पर भी देखिए पी नजर आ रहा है, तो पी से आपको याद रखना है पी, और लास्ट में आपको क्या नजर आ रहा है, सिन नजर आ रहा होगा। यहाँ पर भी क्या था आपका सिन नजर आ रहा होगा, तो जिसके लास्ट में सिन नजर आएगा और पी वर्ड नजर आएगा सामने में, वो किसके डाइजेशन में हेल्प करता है, आपके प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करता है। तो पेंक्रियास आपके थ्री एंजाइम्स को रिलीज करेगा। पेंक्रियास कहाँ प्रेजेंट है, स्टमक के जस्ट नीचे क्या होता है आपका पेंक्रियाटिक जूस में क्या प्रेजेंट होता है आपके digestive enzyme, मतलब जो आपके पेंक्रियास रिलीज करता है। उसको याद रखने का तरीका क्या है, आपको लेट करके आपको याद रखना है। लेट मतलब लाइपेस जो कि लिपिड के डाइजेशन में हेल्प करेगा, एमाइलेज जो कि स्टार्च का, ट्रिप्सिन जिसके लास्ट में सीन और पी नजर आएगा, मतलब वो आपके प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करता है, ठीक है। फिर हम लोग आते हैं आपके स्मॉल इंटेस्टाइन वाले पार्ट पे। तो स्मॉल इंटेस्टाइन पॉइंट वाले पार्ट को देखिए, स्मॉल इंटेस्टाइन से आपको याद रखना है ये कौन कौन से digestive enzyme को आपका रिलीज करेगा, तो इसको याद रखना है आपको स्मेल करके। देखिए स्मॉल से आपको याद रखना है स्मेल, कैसे याद रखोगे, स्मेल करके आपको याद रखना है स्मेल। देखिए कौन कौन से एंजाइम हो गया स्मेल में, ये आपका क्या है, देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन से रिलीज होने वाले एंजाइम की बात करते हैं आपका। देखिए इसको याद रखने का तरीका है, स्मॉल इंटेस्टाइन से आपको ए को क्या लिख देना है, आपको ई लिख देना है। ए को क्या लिख दोगे आप लोग, ई। तो ये क्या नजर आएगा इसको, स्मेल। तो स्मेल का फुल फॉर्म क्या होगा आपका, एस से आपका हो जाएगा सुक्रेज, एम से आपका माल्टेज, ई से आपका इरेप्सिन एंजाइम, एल से लाइपेज और एल से आपका लैक्टेज एंजाइम्स। काम क्या होता है, सुक्रेज एंजाइम नेम इंडिकेट कर रहा है, ये सुक्रोज के डाइजेशन में हेल्प करेगा। सुक्रोज को किसमें कन्वर्ट कर देगा, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में। माल्टोज का काम क्या होता है, ये आपको माल्टोज को किसमें कन्वर्ट कर देगा, ग्लूकोज के यूनिट में कन्वर्ट कर देगा माल्टोज आपके जो आपके कार्बोहाइड्रेट्स हैं। बात करते हैं इरेप्सिन। देखिए यहाँ पर देखिए पी के साथ क्या नजर आ रहा है आपको, सिन वर्ड नजर आ रहा है। मैंने बताया था जहां पर भी पी और सिन नजर आएगा इसका मतलब क्या होता है, आपके प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करेगा। पी से आपको इंडिकेट क्या होता है, प्रोटीन, और सिन मतलब प्रोटीन के डाइजेशन में आपका हेल्प करेगा, ठीक है। ये जस्ट आपका निमोनिक्स है, इसका कोई ऐसा कोई मतलब नहीं होता, पी सिन का मतलब डाइजेशन होगा, बस आपका एक निमोनिक्स है, आपका एक ट्रिक है याद रखने के लिए। फिर देखिए लाइपेज में एल I P लिखा हुआ है, मतलब ये आपके लिपिड के डाइजेशन में हेल्प करेगा। और लैक्टोज क्या होता है, आपका लैक्टोज को ये मोनोसेकेराइड यूनिट में कन्वर्ट करने का काम करता है, ठीक है। मतलब लैक्टोज आपके कार्बोहाइड्रेट को डाइजेशन में आपका लैक्टेज एंजाइम का इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है। और आपका क्या होता है, एक यहाँ पर जो लीवर है, लीवर कोई भी एंजाइम का सिक्रेशन नहीं करेगा, लीवर से आपका एंजाइम नहीं बनता, ठीक है, कोई भी digestive enzyme नहीं बनता, बट लीवर क्या बनाता है, आपका बाइल जूस बनाएगा, जो कि आपका इमल्सन, जो आपका लिपिड का इमल्सीफाई कर देगा, ठीक है। इसका एक ही काम होता है, आपका लीवर क्या बनाता है, इस कोई भी एंजाइम नहीं बनेगा, digestive enzyme नहीं बनता है, याद रखना है आपको लीवर से। तो यहाँ से क्या बनता है, आपका बाइल जूस बनेगा, जो कि आपका फैट के इमल्सिफिकेशन में हेल्प करता है। फैट के इमल्सिफिकेशन में इसका इन्वॉल्वमेंट होता है। फैट का इमल्सिफिकेशन कहने का मतलब है जो फैट के आपके लार्ज ग्लोब्यूल्स होते हैं, इनको क्या किया जाता है, आपके स्मॉल ग्लोब्यूल्स में चेंज करता है कौन, यही आपका बाइल जूस। और यही काम होता है आपके लीवर का। और बाइल जूस आपका सीक्रेट कहाँ से होता है, कहाँ से रिलीज होगा, आपके लीवर से। बनाता कौन है, लीवर, बट स्टोर होता है गॉल ब्लेडर में स्टोर होगा, ठीक है। यहाँ पर जो गॉल ब्लेडर होगा वहां पर आपका स्टोर होता है, ठीक है। तो बाइल जूस कहाँ पर स्टोर होता है, गॉल ब्लेडर में। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन था आपके क्या digestive enzyme से रिलेटेड। यहाँ से क्वेश्चन आपसे मेनी टाइम्स पूछा जाता है, ठीक है। इनके फंक्शन से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेनिन का फंक्शन क्या होता है, पेप्सिन का फंक्शन क्या होता है, और आपका ट्रिप्सिन का फंक्शन क्या होता है, और एमाइलेज एंजाइम का फंक्शन क्या होता है, किनके डाइजेशन में हेल्प करते हैं।
आप कुछ भी खाओ, ठीक है, आप कुछ भी खाना खा लो, बॉडी को कोई मतलब नहीं होता है। बॉडी इसमें से सिर्फ क्या चीज़ निकालेगी आपका कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड, मिनरल्स और विटामिन, बस इन्हीं चीज़ों को आपकी बॉडी एब्जॉर्ब करती हैं और जो भी अननेसेसरी चीज़ें होती है उनको इस, इस आपके लार्ज इंटेस्टाइन से आपकी बॉडी से रिमूव कर दिया जाता है। ठीक है, इतना पॉइंट क्लियर हुआ। कुछ भी खाओ बॉडी को बस इन्हीं चीज़ों से मतलब रहता है। आपका ग्लूकोज हो गया, कार्बोहाइड्रेट का स्मॉलेस्ट यूनिट आपका ग्लूकोज, प्रोटीन का स्मॉलेस्ट यूनिट अमीनो एसिड और आपके लिपिड का आपका स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होता है, फैटी एसिड, ग्लिसरॉल। आपकी बॉडी इन्हीं सिंपलेस्ट फॉर्म में इसको कन्वर्ट कर देती हैं और आपका बाकी जो अननेसेसरी होती हैं वेस्टेज, इनको लार्ज इंटेस्टाइन से होते हुए बॉडी से एलिमिनेट कर दिया जाता है। ये होता है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम। मतलब कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को क्या किया जाता है, आपका कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स को सिंपल मॉलिक्यूल्स में ही चेंज करना क्या है आपका डाइजेशन प्रोसेस है और इन डाइजेशन प्रोसेस में ये सब एंजाइम का इन्वॉल्वमेंट होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा और बिल्कुल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए GDC eTUTOR. आज के लिए बस इतना ही।